Hello guys, good morning, welcome back to my YouTube channel. तो गाइस, आम का अचार हो गया है रेडी। तो हमने कैसे रेडी किया है, इसमें हमने क्या क्या डाला है वो हम आपको आगे बताएंगे। तो हमने ये पाँच किलो एक डब्बे में आम का अचार रेडी कर लिया था और पाँच किलो हमने एक दूसरे डब्बे में अचार डाला था। तो हमने इसमें क्या क्या डाला और क्या कैसे कैसे तैयार किया, तो आओ चलो मैं आपको बताती हूँ। पूरा वीडियो देखना है, कहीं भी स्किप नहीं करना है आपको। तो गाइज़, अचार डालने के लिए सबसे पहले हमने मार्केट से, जो मंडी से हम लेके आए हैं, जो राम किला आम होता है, तो वो ही आम भी लानी चाहिए, वो अच्छी होती है, उससे अच्छा अचार डलता है। तो हम दस किलो राम किला आम लेके आए थे मार्केट से, तो वो अच्छे से वहीं से हम कटवा के लिए आए थे मंडी से ही। जो आम ही देते हैं वो काट के भी दे देते हैं, तो कटवा के लिए आए थे। तो घर आके हमने फिर इसको अच्छे से वॉश किया। वॉश करने के बाद फिर हमने ये आ, कमरे में पंखे के नीचे पूरी रात सूखने के लिए रख दी थी, चुन्नी पे फैला के। वो आपने मेरे पिछले व्लॉग में देख लिया होगा, जिसने नहीं देखा है वो मेरे जो पहला इससे पहले का व्लॉग है वो जाके ज़रूर देख ले कि हमने आमी को कैसे धो के सुखाया था। तो भाई चलो आगे बताते हैं फिर हमने इसमें क्या क्या ऐड किया। तो इसमें जो हमने ऐड किया वो इसमें ली थी हमने जो 300 ग्राम जो है हमने इसमें सौंफ ली थी, और 300 ग्राम हमने कलौंजी ली थी, और 300 ग्राम मेथी दाना लिया था मोटा, और हमने राई ली थी 250 ग्राम, और हमने हींग की दो डब्बियाँ ली थी, और दो थैली हमने नमक की ली थी, और इसमें 250 ग्राम जो है कुटी हुई देगी मिर्च थी, और हल्दी थी कुटी हुई 250 ग्राम। तो हम इसको फिर मोटा मोटा मिक्सी में पीस लेंगे, दरदरा करेंगे और सारी चीज़ें नहीं पीसेंगे, वो हम अभी दिखाएंगे आपको हम क्या क्या पीसेंगे और क्या नहीं पीसना। तो अभी हम आपको आगे दिखा रहे हैं प्रोसेस कैसे हमने क्या किया। तो भाई सबसे पहले हमने इसमें सौंफ को पीसा, तो ज़्यादा बारीक नहीं करना, मोटा मोटा ही पीसना है, बिल्कुल चूरा नहीं करना उसका। फिर हमने इसमें मेथरे पीस लिए थे, वो भी बिल्कुल हल्के हल्के ही किए थे, और दोनों को इसमें मिक्स कर दिया था। एक बड़ा बर्तन ले लेना आप, हमने तो परात ले ली थी अपने घर में, जो भी आप पे बड़ा बर्तन हो उसमें मिक्स कर लेना जिसमें आप अचार डाल सको। हमने इसी में मसाला बना लिया था। और इसके बाद जो राई है वो राई मिक्स नहीं करनी है, राई को भी बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, मोटा मोटा पीसना है। और उसको हमने एक अलग बर्तन में निकाला था, क्यों निकाला था वो आगे आपको बताते।
तो हमने सिर्फ तीन ही मसालों को हमने पीसा था। इसमें हमने सौंफ को और मेथी दाना को और राई को हमने मिक्सी में पीसा था और ज़्यादा बारीक नहीं पीसना। और फिर हमने इसमें परात में अपने सारे मसाले हमने मिक्स कर लिए थे। हमने मसाले जो थे आपको दिखाए थे, हमने उनसे कम ही मसाले डाले हैं क्योंकि रीज़न क्या था, क्योंकि जो पाँच किलो आम्बी के हिसाब से हम मसाला लेके आए थे कि पाँच किलो में इतनी ही क्वांटिटी डलेगी मसाले की, पर उनमें से कुछ आमियाँ पकी हुई थी। कम से कम एक किलो आम्बी ऐसी निकली थी पाँच किलो में से जो हम अचार में नहीं डाल सकते थे, तो वो कम हो गया था अचार, तो हमने इसलिए मसाला भी कम ही यूज़ किया था। तो पचास ग्राम सौ ग्राम मतलब हमने रख लिया था हर मसाले में से। और जो नमक की थैली थी वो भी हमने डेढ़ पैकेट ही डाला था, दो पैकेट नमक जो आपको दिखाया था वो हमने सारा नहीं डाला था इसमें। तो ये मसाला ऐसे मिक्स कर लिया। तो अब कढ़ाई में तेल गरम हो रहा है और हम इसमें तेल गरम करके अच्छे से इसको और ठंडा होने तक, बिल्कुल ठंडा नहीं करना, थोड़ा बहुत जब गरम गरम रह जाए तो इसमें फिर हम इसमें राई और जो ये हींग है वो डाल देंगे। और वो डालने के बाद इसको हम मसाला है जो आम के अचार का मसाला है उसमें मिक्स करेंगे। यहाँ मम्मी थोड़ा तेल गरम था तो उसको ऐसे करछी से ठंडा कर रही थी क्योंकि काफ़ी देर हो गई थी, तो मम्मी ने कहा मैं करछी से थोड़ा थोड़ा इसको ठंडा कर देती हूँ, ऐसा करने से जल्दी ठंडा हो जाता है। तो ये हल्का हल्का गर्म था अभी, बिल्कुल तेज़ गर्म नहीं था। और इसमें फिर हमने राई डाल दी और जो दो डब्बी हींग थी वो हमने इसमें डाल दी है। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और हल्का हल्का घुमाएंगे इसको और अच्छे से मिक्स करके इसको जब बिल्कुल सारी दोनों चीज़ें ही अच्छे से घुल जाएगी तब हम इसको अचार का जो मसाला है उसमें मिक्स कर देंगे। ये देखो हमने ये सारा अचार का जो हमने मसाला बनाया था परात में वो हमने इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो करछी से मिक्स किया थोड़ा बहुत, फिर इसको बाद में हाथ से ही मिक्स करना पड़ा क्योंकि करछी से अच्छे से नहीं होता तो हाथ तो लगाना ही पड़ता है। तो हाथ से ही ये मम्मी ने इसको बिल्कुल मिक्स कर दिया था। अच्छी तरह मिक्स होना चाहिए, कुछ भी चीज़ अलग-अलग नहीं रहनी चाहिए। तो प्रॉपर तरीके से मसाले को हमने मिक्स किया अच्छे से बिल्कुल। तो कम तेल ही डालना है पहले, इसमें ज़्यादा तेल का यूज़ अभी नहीं करना है। जो इसमें फिर हम अच्छे से इसको मिक्स करके मम्मी ने फिर इसमें सारी आमियाँ डाल दी।
तो मसाला मिक्स होने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। आमियों को एक साथ सारी आमियों को नहीं डालना है, क्योंकि मसाला अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा। तो अभी मम्मी ने थोड़ी आमी डाली और फिर उनको अच्छे से मसाले के अंदर मिक्स किया मम्मी ने।
थोड़ी थोड़ी करके हमने सारी आमियों को परात में ही डाल लिया था और मम्मी थोड़ी थोड़ी आमी को लेके मिक्स करके मसाले में और ऐसे डब्बे में डालती हुई जा रही थी और डब्बे में सबसे नीचे हल्का सा सरसों का तेल डाल लेना है, जिससे कि मसाला और आंबी में नीचे तेल रहे। तो मम्मी अब मिक्स कर कर के अच्छे से मसाला भर के आमियों में और डालती जा रही है। तो आपको भी ऐसे ही डालना है और इसमें जो तेल है वो अभी नहीं डालना है ज़्यादा। आपको लग रहा होगा कि ये बिल्कुल सूखा अचार लग रहा होगा आपको, तो अभी ये अचार जो है वो अभी ऐसे ही डलेगा, कम तेल यूज़ होएगा। इसमें एक दिन के बाद आपको तेल डालना है पूरे डब्बे में। जहाँ तक आपके डब्बे में अचार होगा वहाँ तक उससे एक इंच ऊपर तक ही आपको इसमें तेल भर के रख देना है। सो सारी आमियाँ तेल में डिप होनी चाहिए, ऊपर नहीं रहनी चाहिए और वो आप एक दिन छोड़ के इसमें तेल डालना। तो हमने भी अभी इसको ऐसे ही सूखा ही डाला है और तेल अभी हमने इस पर यूज़ नहीं किया है। तो मम्मी इस तरीके से डालती है जो कि हमारा अचार अच्छा बनता है। सबका अपना अलग तरीका होता है, कोई पहले तेल डाल लेता है, तो भाई मम्मी जिस तरीके डालती है वो ऐसा ही है और बहुत अच्छा और बहुत बढ़िया अचार बनता है बिल्कुल।
गाइज़ ये सारा प्रोसेस हमने जो आपको दिखाया है वो पाँच किलो आम्बी का प्रोसेस था। तो इसके बाद हमने फिर नया मसाला बनाया था। मैंने आपको बताया था कि हमने दस किलो आम्बी का अचार डाला है, तो हमने पहले पाँच किलो आम्बी के मसाला तैयार किया था, फिर उसके बाद हमने ऐसे ही दोबारा पाँच किलो आम्बी का अचार का जो मसाला है वो तैयार किया था। तो ये हमारा पाँच किलो का भी अचार बन के तैयार हो चुका है। मम्मी ने डब्बे में सारा डाल दिया है और अभी इसमें ऑयल नहीं डालना है, अभी इसको ऐसे सूखे ही रखना है। और नेक्स्ट डे या एक दिन छोड़ के इसमें सरसों का तेल ऐड करना है जो कि ऊपर तक डालना है। और ये भी हमारा दूसरा जो पाँच किलो का अचार था वो भी बन के तैयार हो गया है। तो गाइज़ आपको हमारे अचार की रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और जिस जिसको भी हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। तो आपको मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।